So hello everyone, myself Mukesh Kumar और स्वागत है आपका हमारे mks channel में। और आशा करते आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो बेसिकली BSC NURSING वालों के लिए पांच गुना गुड अपडेट यहाँ पे आ चुका है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की तरफ से। सो बेसिकली अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से BSC NURSING करना चाहते हो तो स्पेशल आपके लिए रहने वाला है। काफ़ी सारे बच्चों का सपना होता है ट्वेल्थ पास करने के बाद BSC NURSING करने का। तो पांच स्टेट का फॉर्म यहाँ पर अभी फिलअप किया जा रहा है प्रेजेंट टाइम पे। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर आप फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। और काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे तो उनके कमेंट भी यहाँ पर देखे जाएंगे हमारे द्वारा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा गौर से वीडियो को देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर फॉर्म की बात करेंगे, कहाँ कहाँ पर फॉर्म निकले हैं और इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, एंट्रेंस एग्जाम का डेट क्या रहने वाला है, एडमिट कार्ड कब तक आएंगे, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। और इसी के साथ जो पिछले वीडियो में आपने कमेंट किए थे उनको भी यहाँ पर देखा जाएगा मुकेश सर के द्वारा, ठीक। चलिए, तो यहाँ पर सबसे पहले जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो फॉर्म निकले हैं वो है आपके झारखंड के फॉर्म निकल चुके हैं। और इसके अलावा बाकी चार स्टेट की भी बात हम करेंगे। तो झारखंड के फॉर्म अगर आप फिलअप करना चाहते हो तो उसकी डेट 19 मई से 5 जून रहने वाली है, यानी कि 5 जून तक फॉर्म आप फिलअप कर सकते हो झारखंड के। और जो एंट्रेंस एग्जाम की डेट है वो 18 जून रहने वाली है। तो मैंने आपको बताया था कि जून में बहुत सारे एग्जाम है। चलो मैं आपको जैसे कि यूपी की बात करें तो यूपी का भी एग्जाम है, ठीक है, और आपके छत्तीसगढ़ का एग्जाम है, झारखंड का एग्जाम है, ठीक है, बिहार का भी अपडेट आने वाला है, उत्तराखंड का अपडेट आ ही गया। तो अधिकतर एग्जाम जून मंथ में रहने वाले हैं। तो तैयारी तो उसके अकॉर्डिंग हमने स्टार्ट करवा रखी है mks academy पर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। mks academy आपने ज्वाइन कर रखा होगा तो पता भी होगा, तैयारी की चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। यहाँ पर झारखंड का बात हमने कर लिया। इसके अलावा चलिए अगला नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया था कि राजस्थान के फॉर्म निकल चुके हैं, जहां पर ऑल इंडिया के विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे सबसे ज्यादा गवर्नमेंट सीटें राजस्थान में रहने वाली है। तो अगर आप फिलअप करना चाहते हो तो यहाँ पर अप्लाई कर देना। 29 मई 2023 से फॉर्म स्टार्ट है राजस्थान में। और यहाँ पर अंतिम यानी कि जो लास्ट डेट है ना वो आपका 19 जून रहने वाला है राजस्थान का, ठीक है। और इसका एंट्रेंस एग्जाम जून में तो नहीं होगा, अगले महीने में होगा, जुलाई में। तो इसकी भी तैयारी हमने स्टार्ट करवा रखी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपके झारखंड के फॉर्म निकल गए, राजस्थान के फॉर्म निकल गए। इसके अलावा चलिए बात हम कर लेते, अगला नेक्स्ट यहाँ पे ले लेते हैं आपका बिहार। तो बिहार में फॉर्म स्टार्ट है, फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर 2 जून 2023 आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। और इसके अलावा जो एंट्रेंस एग्जाम है वो आपका लास्ट जून में होने वाला है। तो आप चाहो तो बिहार में भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, आपका छत्तीसगढ़ रह गया तो छत्तीसगढ़ के फॉर्म स्टार्ट है और इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो है 28 मई 2023। तो इस प्रकार आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पर छत्तीसगढ़ के फॉर्म और यहाँ पर छत्तीसगढ़ के जो एडमिट कार्ड है वो 16 जून 2023 को यहाँ पर जारी कर दिए जाएंगे। और छत्तीसगढ़ में 30 जिलों पे ये एग्जाम होने वाला है। तो अभी आपने देखा और उत्तराखंड के फॉर्म भी निकल गए, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे। तो 5 राज्यों के फॉर्म फिलहाल स्टार्ट है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए। अगर आपका सपना है तो जरूर यहाँ पर फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो, चाहो तो दूसरे स्टेट में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे राजस्थान में तो ट्राई करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर 15% कोटा है, 15% कोटा है ऑल इंडिया वालों के लिए, तो राजस्थान में आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। इसके अलावा चलिए और भी हम बातें करेंगे, बट उससे पहले आपके कमेंट देखेंगे, क्योंकि आपके कमेंट देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए आपके कमेंटों के ऊपर चलते हैं और वहाँ पर आपका डाउट सोल्व करते हैं। सो प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ पर आपके कमेंट सारे हमने ओपन कर लिए, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, और सभी का वन बाय वन करके रिप्लाई आपको मिलने वाला है। किरण साहू का कहना है, बट सर सीजी में तो नर्सिंग का फॉर्म अप्लाई करना शुरू हो गया है। बिल्कुल हो गया है सीजी में, अभी हमने आपको बताया, कर सकते हो अप्लाई, और तैयारी भी स्टार्ट है mks academy पर। Learning with Pooja, sir Bihar में कब निकलता है? बिहार में स्टार्ट है पूजा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत सारे प्रिय विद्यार्थियों को अभी पता ही नहीं है कि कहाँ कहाँ पर फॉर्म निकल गए, जबकि निकले हुए 10 से 15 दिन हो गए। तभी तो बोलता हूँ कि अलर्ट रहा करो, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके, ताकि आप अप टू डेट रहो। यादव जी का कहना है सर यूपी वाले भी डाल सकते हैं। बिल्कुल डाल सकते हैं, यूपी वाले, एमपी वाले, बिहार वाले राजस्थान में फॉर्म डाल सकते हैं, क्योंकि ऑल इंडिया का 15% आपके लिए सीटें रिजर्व है। सत्या का कहना है हेलो सर, यूपी में एंट्रेंस एग्जाम का डेट 4 जून, ठीक है, यूपी में 4 जून।
एमपी की फॉर्म कब भरे जाएंगे? देखो एमपी के फॉर्म 2022 के तो भर गए, अब 2023 के फॉर्म आने वाले हैं और वो आएंगे आपके अगस्त में, तो उसको लेकर भी तैयारी स्टार्ट है mks academy पर। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। मस्त मलंका कहना है सर यूपी वाले अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं अप्लाई आराम से। राजस्थान में जो फॉर्म निकले हैं वहां पर यूपी वाले अप्लाई कर सकते हैं। सुनीता रानी, सर हरियाणा और छत्तीसगढ़ का फॉर्म कब निकलेगा? सुनीता, छत्तीसगढ़ का निकल चुका है, हरियाणा का अगले पंद्रह दिन में आने वाला है। विराट, यूपी वाले भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हैं विराट, जैसा कि मैंने आपको बताया आराम से भर सकते हो, कोई इसमें डाउट नहीं है। यूपी वाले आराम से राजस्थान का फॉर्म भर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट भर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बिहार वाले भर सकते हैं, बिल्कुल भर सकते हैं। और स्वाति का भी यही कहना है सर कोई भी ये फॉर्म भर सकता है? हाँ स्वाति, आराम से, राजस्थान का तो हर कोई भर दो फॉर्म, कोई दिक्कत ही नहीं है। सबका स्वागत है राजस्थान में, पधारो मारे देश, तभी तो इसको पधारो मारे देश के नाम से जाना जाता है कि आ जाओ सभी, कोई दिक्कत ही नहीं है। सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट सीट है स्वाति, यहाँ पर अप्लाई कर देना। सोनम, महाराष्ट्र के कब निकलेंगे? तो महाराष्ट्र का तो मैंने आपको बताया था कि अगले महीने तक आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना है, और अलर्ट आप होंगे तो आपको पता भी होगा। तो सारे कमेंट यहाँ पर देखे जाते हैं। आपका कोई फ्रेंड सर्कल के लिए कोई भी समस्या हो तो बता देना, बोल देना उनको कि यूट्यूब पर फोरम MKS नाम का चैनल है, ठीक है, वो आपकी सुनवाई कर देगा। बता देना किसी को भी, बिना किसी स्वार्थ के हम समस्या का समाधान कर देंगे। अब यहाँ पर बहुत सारे बोल रहे थे सर तैयारी, तो तैयारी का तो मैंने बंदोबस्त कर रखा है आप लोगों के लिए। तैयारी का तो सिंपल सा प्रोसेस है। सबसे पहले तो mks academy आपको DOWNLOAD कर लेना है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और DOWNLOAD करने के बाद यहाँ पर जो भी आप तैयारी करना चाहते हो, अगर नीट का करना चाहो तो नीट का कर लेना कोर्स ज्वाइन, ठीक है। अगर BSC NURSING का करना चाहो तो उसका ज्वाइन कर लेना। अगर जीएनएम का करना है, पैरामेडिकल का करना है तो उसका ज्वाइन कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ताकि लाइव रिकॉर्डेड नोट्स और आपका TEST SERIES के माध्यम से घर बैठे तैयारी कर सको। और घर में जो तैयारी होती है वो शानदार होती है। किसी को कोचिंग लेना है डॉक्टरों की टीम द्वारा तो फिर आप इन नंबरों पे what's app कर सकते हो, कोई भी इंक्वायरी हो Online coaching से रिलेटेड।